हेलो दोस्तों, welcome back to career setting. मैं हूं Kabir Bhupeshraj फिर से आपके साथ, और आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट पे हम बात करने वाले हैं। हिस्ट्री लवर्स तो इसको छोड़ेंगे नहीं, मुझे पता है। um, आज हम बात करेंगे एम ए इन आर्कियोलॉजी। होता क्या है, क्या करना पड़ेगा, कहाँ कॉलेजेस अच्छे हैं, क्या क्या सब कुछ सब कुछ। उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो आप सभी को जानना ज़रूरी है, वो है कि यार जब भी हम लोग इस तरह के सब्जेक्ट बताते हैं तो उनका इन डेप्थ ऑप्शन क्या क्या काम करना पड़ता है वो सब बता देता कि आप ना सिर्फ करियर में बता दिया इतना पैसा लगेगा इतना ही है, उस पर ना लो, थोड़ा सा समझ के लो, ठीक है। तो आगे हम फील्ड में बात करेंगे, उससे पहले मैं बता दूँ पूरा का पूरा आर्ट्स के जितने भी करियर्स ऑप्शन है उसके ऊपर एक प्लेलिस्ट बना के रखिए, वो चेकआउट जरूर कीजिएगा, सारी इंफॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएगी। अगर आप करियर के बारे में अनश्योर हो, career discovery handbook checkout कर सकते हो। हम एक कोर्स निकाल रहे हैं जो है Career Selection के ऊपर, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो, बहुत मिनिमम प्राइस में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। और अभी चलते हैं आगे जहाँ पे हम बात करेंगे आर्कियोलॉजी में क्या क्या करियर ऑप्शन हो, आर्कियोलॉजी है क्या। दोस्तों देखा होगा बहुत सारी मूवीज़ में आपने कि पुरानी जो सभ्यताएं थी, पुरानी जो संस्कृति थी, तो उसको निकालने का काम जो करते हैं वो आर्कियोलॉजिस्ट करते हैं, ठीक है। आर्कियोलॉजिस्ट होते क्या है, ये वो लोग हैं जो कि सर्च आउट करते हैं कि हमारी पुरानी हिस्ट्री के बारे में कि क्या क्या कहाँ कहाँ कैसे कैसे था। आपको पता हो, बता दूं मैं, जैसे कि हमारी जो ब्रिटिशर्स हमारे ऊपर जब राज कर रहे थे तो वो हमको ये बताते थे कि तुम तो आदिवासी हो, तुम्हें नहीं समझ में आता, you are not civilise society, you are uncivilised society. और ये वाइट मैन बर्डन है, मतलब ये हम गोरों के ऊपर ये बर्डन है क्योंकि हम गोरे हैं, हम सभ्यता वाले लोग हैं, हमें हम बहुत सिविलाइज लोग हैं, तो हमारे ऊपर ये बर्डन है कि हम तुम सबको सिविलाइज करें, तो इसलिए हम तुम पे राज कर रहे हैं। ये उनकी थियरी थी जो कि हमारे माइंड में अठारह सौ उन्नीस सौ के जो दरमियान था उस टाइम पे उन्होंने बहुत ज़्यादा हम पे ये डाला था। तो कहीं ना कहीं हमें लगता था कि हम बहुत इंफीरियर हैं ब्रिटिशर्स से। जैसे जैसे आगे बात गई, उन्नीस सौ बीस दस के करीब एक्सकेवेशन जो ब्रिटिशर्स लोग ही थे उसमें भी खास करके, तो जब स्टार्ट हुआ इंडिया के बहुत सारे जगह पे एक्सकेवेशन स्टार्ट किए गए, देखा गया, तो तब उन्हें पता चला कि हड़प्पा हो गया, मोहनजोदारो हो गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन पूरा का पूरा ढाई हज़ार साल पहले यहाँ पे पनपा, और इतनी एडवांस वो सिविलाइजेशन थी जिस जो दुनिया में उस टाइम पे कहीं पे थी। मतलब ब्रिटिशर्स वगैरह जो यूरोपियन संस्कृति थी अभी तक जंगल में रह रही थी, अभी तक बहुत प्रिमिटिव टाइप में रह रही थी, उस टाइम पे हम इतने एडवांस टाइप में, एकदम सिविलाइज टाइप में प्लान आउट करके पूरा एक टाउन जो होता था वो आज भी नहीं है इंडिया में, तो आप देखोगे उस टाइम पे हम लोग प्लान आउट करके एक टाउन किया जाता था। एक ग्रेट बात थी, आपने पढ़ा होगा हड़प्पा संस्कृति के बारे में, मोहनजोदड़ो संस्कृति के बारे में, उस सभ्यता के बारे में, जहाँ के ढाई ढाई हज़ार साल मतलब ईस्वी सन पहले, मतलब बिफोर क्राइस्ट, ऐसे ही ऐसी सभ्यताएं यहाँ पे पनपी। इतनी एडवांस जो सभ्यता है वो यहाँ पे रह चुकी थी इंडिया के आसपास। इंडस वैली सिविलाइजेशन गंगा के पास में, जो इंडस हमारी सिंधु नदी है उसके पास में, और उसका तब हमें पता चला कि हम तो इन लोगों से पहले की एडवांस सभ्यताओं में से एक है। ये काम किसने किया? ये हमें ये पूरा का पूरा इंडिया को, पाकिस्तान को, बांग्लादेश को ये जो अभिमान लाया है वो किसने लाया है? तो वो थे आर्कियोलॉजिस्ट। इन्होंने हमें बताया कि कौन कहाँ पे कितने साल पहले आया और उन्होंने क्या किया। इसके बहुत सारे ब्रांचेस आगे आए। कुछ लोग स्पेशली फिर काम करते हैं डायनासोर्स के बारे में, कुछ लोग काम करते हैं अलग अलग जैसे होमोसेपियंस है वो कहाँ पे रहते वगैरह। पर ओवरऑल आर्कियोलॉजिस्ट का काम यही होता है कि वो उस चीज़ को देखते हैं जो हम अपनी नंगी आंखों से नहीं देख सकते, उस चीज़ को समझते हैं जो हम नहीं समझ सकते। वो निकालते हैं हिस्ट्री के उन पन्नों को जो आज तक हमें किसी ने बताया नहीं और जो अवेलेबल नहीं है, उन चीज़ों के मीनिंग लगाते हैं जो सिर्फ कहीं ना कहीं हमें सिम्बॉल की तरह लगते हैं। ये काम करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट। इतना इंटरेस्टिंग ये करियर ऑप्शन है दोस्तों। एक टाइम था जब मुझे खुद बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ये पसंद था। आपने इंडियाना जोन्स जैसी मूवी देखी होगी तो आपको पता चल रहा होगा मैं किस किस तरह की चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। ऑफकोर्स इतना रोमांचक ये काम हो सकता है और होता भी है, ठीक है। यही वो लोग हैं जो बताते हैं, यही वो आर्कियोलॉजिस्ट लोग हैं जो बताते हैं कि पिरामिड्स वगैरह कुछ टाइम पे किस पिरामिड में कौन रहता था, क्या किया जाता था, क्या उसका इंपॉर्टेंस है, साइट को निकालने का काम सब ये लोग करते हैं। तो यही वो करियर ऑप्शन है दोस्तों। अब करते कैसे इसको, सबसे पहले बात करते हैं कि कैसे किया जा सकता है, इंडिया में स्कोप है या नहीं, बाहर क्या स्कोप है, कितना सैलरी, सब कुछ बात करेंगे। एलिजिबिलिटी इसकी मेनली ये होती है दोस्तों कि आपका हिस्ट्री या हिस्ट्री जैसा एंशिएंट हिस्ट्री हो गया वगैरह, ये सब्जेक्ट आपका होना चाहिए बैचलर में। तो बैचलर में आपने ये करना चाहिए। उसके बाद पचपन परसेंट आपके बैचलर में होने चाहिए। तीसरी एलिजिबिलिटी जो है कि कहीं जगह पे आपको एंट्रेंस टेस्ट देनी पड़ती है आपको एम ए आर्कियोलॉजी करने के लिए, कहीं जगह पे नहीं होती। मतलब ये दोनों पे डिपेंड करता है, अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग डिपेंड करता है, कहीं जगह पे होती है, कहीं जगह पे नहीं होती है। और ये देने के बाद फिर आपको जैसे ही फॉर्म आते हैं एम ए आर्कियोलॉजी के, जो टॉप का इंस्टीट्यूट है वो है Deccan Institute and Research Centre in Pune. ये ये सबसे टॉप का इंस्टीट्यूट आता है आर्कियोलॉजिकल अगर स्टडी आपको करनी है तो। उसके बाद फिर यूनिवर्सिटी ऑफ अलग अलग यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता है, फिर शिवाजी यूनिवर्सिटी है कोल्हापुर में, और बहुत सारी है। बट एक और विंग है जो कि है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का ही विंग है, जहाँ पे आप हायर स्टडी या रिसर्च कर सकते हो। पर mainly Deccan Institute of and Research जो है वहाँ पे पूना का जो इंस्टीट्यूट है वो टॉप में इसका माना जाता है। काफ़ी पुराना है, काफ़ी सारे मूवीज़ यहाँ पे शॉर्ट हुई है अगर आपने देखी होगी तो। तो यह यहाँ पे आप ये अगर पसंद करो अगर करना तो ये this can be your top priority, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि आपको एम ए आर्कियोलॉजी पढ़ना होता है, उसके सब्जेक्ट होते हैं एंशिएंट हिस्ट्री हो गया, म्यूजियमोलॉजी हो गया वगैरह। दो साल का कोर्स रहेगा आपका एम ए का।
फीस लगभग दस से पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के आसपास एक साल की रहती है, मतलब दोनों मिला के तीस चालीस हज़ार के आसपास की इसकी फ़ीस होती है। साठ स्टूडेंट का एक बैच होता है जो कि यूजुअली हर जगह पे आपको देखने मिलता है। तो ये एक बेसिक आपको उसका इंफॉर्मेशन मिल गया। अब आगे है कि भाई इसमें क्या क्या जॉब ऑप्शन होते हैं, कहाँ कहाँ पे आपको जॉब मिलेंगे, वो सब बात करेंगे हम लोग। जॉब ऑप्शन जो बेसिकली आपको दिखाई देते हैं वो है, आ, मैं आपको बता देता हूँ कि एक तो पुराने जितने भी हमारे एरियाज़ हो गए, ठीक है, जितने भी पुराने हमें पता है कि जैसे कि आप मैंने पहले बताया था कि लेक्चरर बन सकते हो, वो तो है ही, लेकिन आप इसमें जो मेन जो बन सकते हो वो है एक आर्कियोलॉजिस्ट बन सकते हो, ठीक है। अब आर्कियोलॉजिस्ट कहाँ, तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है, जो मेन इंस्टीट्यूट है, जो मेन गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें काम करती है। गवर्नमेंट जॉब ही होता है ऑफकोर्स, राइट। तो वहाँ पे आप ये जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो, वहाँ ये आप जॉब ले सकते हो। उसके बाद प्राइवेट बहुत सारे इंस्टीट्यूट होते हैं जो भी ये काम करते हैं, उनके थ्रू भी आप जा सकते हो। तीसरा हो गया, आप डिस्कवरी जैसे चैनल देखते होगे, हिस्ट्री नाम का एक चैनल है, यहाँ के लोग भी एक्सकवेशन का वगैरह थोड़ा काम लेते हैं, वो भी कर सकते हो। चौथा हो गया, आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होती है या फिर इंटरनेशनल जो आर्कियोलॉजिकल ये किया जाता है, एक्सकवेशन किया जाता है, फंडिंग आती है, उसके थ्रू भी आप ये काम कर सकते हो। हो सकता है आपको इंडिया में ही काम मिले, लेकिन फंडिंग जो है वो आपको इंटरनेशनल ही आए, ठीक है। प्रोजेक्ट बेस पे भी ये काम होता है, वो भी कर सकते हो, खुद का भी रिसर्च कर सकते हो। तो आर्कियोलॉजिस्ट इस तरीके से आप बन सकते हो। सैलरी लगभग आपको एनुअल जो है वो तीन लाख से पाँच लाख के आसपास यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है, एज आर्कियोलॉजिस्ट। ये एक पहला करियर ऑप्शन हो गया। दूसरा करियर ऑप्शन है म्यूजियम क्यूरेटर। बहुत साल पहले एक एक मूवी आई थी, आपको पता होगा, म्यूजियम के अंदर फंस गया सिकंदर ऐसे नाम की। तो of course a night in a museum उसका नाम था, हमने हिंदी में देखी थी। तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी थी कि म्यूजियम में काम होता है। म्यूजियम क्यूरेटर का काम भी होता है कि पहली बात तो देखो, म्यूजियम के अंदर जो चीज़ें हैं उसकी इंपॉर्टेंस हर किसी को नहीं पता होती है। कुछ हिस्टोरिकल म्यूजियम होती है जहाँ पे हिस्टोरिकल चीज़ें रखी गई होती है, ये सिर्फ वही जानता है जो उसको समझ पाता है, राइट, और उसकी इंपॉर्टेंस को, उसकी केयर कैसी रखनी है, तो ये समझ पाता है। अगर आपने डेन ब्राउन की बहुत सारी मूवीज़ है अगर आपने देखी होगी, जैसे दा विंसी कोड वगैरह होगी, उन्होंने लिखी थी वो किताब, उसमें आप देखोगे म्यूजियम क्यूरेटर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, जो कि लॉवरे म्यूजियम है पेरिस में, ठीक है, सबसे बड़ा म्यूजियम है, वहाँ पे कि एक क्यूरेटर होती है जो उनके साथ काम करती है। तो अगर इस तरह की मूवी देखें तो आपको पता होगा कि किस तरह का काम होता है ये, तो वो भी आप एक काम कर सकते हो। इंडिया में बाहर भी इसका बहुत ज़्यादा होता है, खास करके इंडियन लोगों को ना यू के में भी लिया जाता है म्यूज़ियम के अंदर। तो ये काफ़ी एक अच्छा जॉब होता है जहाँ से तीन से चार लाख का एनुअल आपको पैकेज स्टार्ट होता है इंडिया में, बाहर भी आपको अच्छा खासा पैकेज मिल सकता है। दूसरा तीसरा ऑप्शन है प्रोफेसर और लेक्चर, जो कि मैंने बताया वो कॉमन है। आप हिस्ट्री के या फिर आर्कियोलॉजी के प्रोफेसर या लेक्चरर बन सकते हो। This is already Common theme. उसके बाद होता है कंजर्वेशनिस्ट होते हैं, मतलब ये क्या करते हैं, लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं कि कितने टाइम की, मतलब कोई भी अगर आपको मान लो एक पत्थर मिला है तो एग्जैक्टली कोई बोल सकता है कि स्टोन एज का हो या एक हथियार बनाया गया हो स्टोन एज का, तो उसको आपको चेक करना, उसको प्रिजर्व करना होता है, उसको उसकी ऑथेंटिसिटी कितनी है, मतलब एग्जैक्टली वो वही है या कुछ और है, वो देखना होता है। तो कंजर्वेशनिस्ट का काम ही वो होता है कि कोई भी आर्टिफैक्ट मिलते हैं तो उसका एग्जैक्टली इंफॉर्मेशन निकल जाए, कहाँ का है, कब तक का है, क्या क्या है उसका इंपॉर्टेंस, क्या उसमें सच्चाई है कुछ। तो ये रिसर्च वाला काम होता है, या फिर आपको बोलते हो वेरिफिकेशन वाला काम होता है, थोड़ा सा चेक करते हैं सब किसका। इंटरेस्टिंग है ऑफकोर्स, है ना, जैसे फॉरेंसिक लैब होती है वैसे ही इनका एक लैब होता है जहाँ पे काम करवाया जाता है, निकाला जाता है कि एक चीज़ कब की होगी, कौन से पीरियड के दौरान की होगी, किस राज्य की होगी, क्या काम में आई होगी, वो सब, क्या ऑथेंटिक पीस है वो या नहीं है, वो सब काम किया जाता है। उसके बाद होते हैं हेरिटेज मैनेजर होते हैं, जो कि क्या करते हैं, किसी भी आप देखोगे मॉन्यूमेंट होता है बहुत बड़े बड़े हमारे यहाँ पे इंडिया में, जैसे आपने अजंता केव्स एक मॉन्यूमेंट है, तो वहाँ पे उस हेरिटेज मैनेजर को रखा जाता है। उनका काम होता है कि प्रिजर्व करना, उस साइट को प्रिजर्व करना और सजेशन करना कि क्या चीज़ है, जैसे पोल्यूशन अफेक्ट करता है, देखे अजंता के उसमें बहुत पोल्यूशन हो रहा था, उसकी वजह से वो साइट अफेक्ट हो रही थी, तो हेरिटेज मैनेजर ने सजेस्ट किया था कि यहाँ पे हम लोग कोई भी सिर्फ ओनली सी एन जी वाले जो बसेस रहेगी वही अलाउ करेंगे, बाकी कोई किसी भी तरह की बसेस यहाँ पे जो पेट्रोल या डीजल पे चलती है वो अलाउड नहीं किया जाएगा, कोई भी व्हीकल, जिसकी वजह से ये कंजर्व रहे, ये प्रिजर्व रहे। तो हेरिटेज साइट को प्रिजर्व करने का काम इनका होता है, हर तरीके से वो सजेशन वगैरह करते हैं। और ये एक ऑप्शन हो गया, इसमें भी तीन से चार लाख पाँच लाख तक का सैलरी जा सकता है। एक और ऑप्शन बनता है जो कि है कलेक्टर्स। अब ये कलेक्टर्स एग्जैक्टली डायरेक्टली नहीं है, लेकिन जिनको इस चीज़ के बारे में इंपॉर्टेंस पता है, आर्कियोलॉजी का इंपॉर्टेंस पता है, वो सही मायने में रियल कलेक्टर बन सकते हैं और वो बाद में इसको रीसेलर भी बनते हैं। एंटिक पीस आपने देखे होंगे पुराने ज़माने के, जिसकी रियल वैल्यू वो जानते हैं और फिर वो मार्केट में बेचते हैं। तो ये भी एक प्राइवेट काम होता है, फ्रीलांसिंग का काम होता है, ये भी वो कर सकते हैं। तो ऐसे पाँच से छः सात जॉब आपको मिलते हैं, या फिर आप खुद का फ्रीलांसिंग भी काम कर सकते हो। और ये सारा स्कोप है। आप देखो अब इसका क्या स्कोप है तो वो भी बता दूं मैं दो, दोस्तों, दुनिया में आगे धीरे धीरे हम, आपको पता है हम सिर्फ फ्यूचर को नहीं देख रहे, हम ऐसी सिचुएशन में पिछले दो सौ साल से, डेढ़ सौ दो सौ साल से हम ऐसी सिचुएशन में जो कि सिर्फ फ्यूचर को देखने की कोशिश नहीं कर रहे, हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट नहीं कर रहे, सिर्फ हम हमारे पास्ट को भी जान रहे हैं। हम जितना आगे बढ़ रहे हैं उतना ही पीछे के पास्ट को जान पा रहे हैं। आज से पचास साल पहले हमें नहीं पता था कि पास्ट कैसा था, ठीक है, आज से सौ साल पहले बिल्कुल भी नहीं पता था। तो हम जितना आगे की फ्यूचर को देख रहे हैं उतना ही हम पास्ट को भी देखने की कोशिश कर रहे हैं with the help of technology and all. और ये धीरे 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 बढ़ता ही जाएगा। आज भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिसके जिसको हमें पता नहीं है कि क्या कहाँ पे क्या इंपॉर्टेंस रहा होगा। आप सोचिए डेढ़ सौ साल पहले हमें पता नहीं था कि हड़प्पा सिविलाइजेशन जैसी कोई चीज़ थी, इंडस वैली सिविलाइजेशन जैसी कोई चीज़ थी, हमें लगता था कि हम आदिवासी, हमें लगता था आदिवासी इन the sense मतलब हमें हम सिविलाइज नहीं है, ये हमें लगता था, ठीक है, इसका अलग मीनिंग मत लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें भी हमें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। और इसके बाद ये मैंने जो आपको स्कोप वगैरह बता दिया। अगर कॉलेज वगैरह की बात करें तो मैंने आपको उसके बारे में बता दिया है। क्या आर्कियोलॉजिकल पॉपुलर है इंडिया में, तो ऑफकोर्स बहुत काम कर सकते हो आर्कियोलॉजी में इंडिया में, ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है, ठीक है। आप बाहर भी जॉब कर सकते हो, एक बार आपका आर्कियोलॉजी हो जाए तो कई जगह पे इसके साथ एम ए के साथ पी एच डी भी की जा सकती है, तो वो भी आप देख सकते हो, उससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो I hope overall आपको ये पूरा का पूरा प्रेजेंटेशन पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट में हमें बताइए किस तरह के वीडियो आप देखना चाहोगे और आगे जाके किस तरह के वीडियो हम बनाएं। uh, अगर पसंद है लाइक करके कमेंट में बता दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम आपके सारे सवालों का जवाब लाइव आके देंगे, जहां पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। बी ए का करियर वाला जो पूरा प्लेलिस्ट है वो भी चेकआउट कर सकते हो। Thank you so much for always loving, supporting and encouraging us. See you in the next video.